नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि photoshop के अंदर हम फोटो को मिक्स कैसे कर सकते हैं। जैसे हमारे पास ये फोटो है, इसको हम मिक्स करना सीखेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, नई फाइल लेंगे यहाँ पे कंट्रोल एन करके। यहाँ से इंचेस के अंदर आप नई फाइल ले सकते हो। आठ बाई छः की मैं फाइल ले रहा हूँ, आप कोई भी साइज़ ले सकते हो। रेजोल्यूशन इसका तीन सौ रखेंगे, ओके करेंगे यहाँ से। अब इस फाइल को क्या करेंगे, हमें मिक्स करते हुए लेके आना है। जैसे इस तरह से इस फाइल को इतना सेलेक्ट कर लेना है, कंट्रोल सी से इसको कॉपी कर लेना है और इस फाइल में जाके कंट्रोल we से इसमें पेस्ट कर लेना है। कंट्रोल टी करेंगे और एल्ट और शिफ्ट आपस में दबाए रखना है हमें और इसको छोटा कर लेंगे इंटर दबा के और वी दबाएंगे हम, जो कीबोर्ड के अंदर वी की है हम वी दबाएंगे और इसको यहाँ ले आएंगे और यहाँ से इसको बड़ा करेंगे और कंट्रोल और स्पेस से इसको इस तरह से बड़ा कर सकते हो आप। अब क्या करेंगे, एल्ट दबा के इसकी कॉपी कर लेंगे हम माउस और जैसे एल्ट दबाया हमने और माउस द्वारा इसकी हम इस तरह से कॉपी कर लेंगे। कंट्रोल टी करेंगे और एल्ट और शिफ्ट दबा के इसको बड़ा कर लेंगे और इंटर दबा के इसको इस तरह से रख देंगे। आप माउस द्वारा इसको कहीं भी लेके जा सकते हो और कंट्रोल और लेफ्ट ब्रैकेट से इसके पीछे लेके जाएंगे हम, पीछे लेके गए और कीबोर्ड के अंदर नंबर की है वो हम प्रेस करेंगे। जैसे दो तीन कोई भी कीबोर्ड के अंदर नंबर की है, जैसे मैं तीन नंबर की पेस्ट कर रहा हूँ तो इस तरह से ये हमारे पास इस तरह से की इमेज आ जाएगी। ये बैकग्राउंड के अंदर मिक्स हो गई है। अब हम क्या करेंगे, एफ सेवन दबाएंगे। एफ सेवन दबाने के बाद क्या करेंगे, नॉर्मल की बजाय हम क्या कर देंगे, यहाँ ल्यूमिनोसिटी कर देंगे। तो इस तरह से ये मिक्स हो जाएगी। और इस तरह से हम ये जो बैकग्राउंड है कंट्रोल ए करके कंट्रोल एक्स करेंगे यहाँ से और कंट्रोल we कर देंगे, हमारे पास बैकग्राउंड हमारा कट हो जाएगा। लेयर में जाएंगे, लेयर स्टाइल और ग्रेडियंट ओवरले, यहाँ से कोई भी आप ग्रेडियंट जैसे भी दोगे तो ये फ़ोटो बैकग्राउंड के अंदर मिक्स हो जाएगी। जैसे कोई भी ग्रेडियंट आप लगाओगे तो ये photo mix होके आएगी। इस तरह से आप कोई भी फ़ोटो photoshop के अंदर मिक्स कर सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।